अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे, अच्छे होंगे। मैं आप लोगों के लिए और एक न्यू रेसिपी लेके आज हाजिर हो गई हूँ। देख ही सकते हैं आप मैं क्या बनाई हूँ। ये जो है एक अचार की रेसिपी है और गर्मियों के सीज़न में मैंगो बहुत सारा अवेलेबल रहता है। इसी तरीके का आप लोग अचार बना के स्टोर कर सकते हैं और ये जो है सबसे ईजी दुनिया में और सबसे ज़्यादा टेस्टी अचार है। तो वीडियो को फुल वॉच करिए, थोड़ा भी स्किप ना करिए और अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ पर मैंने जो है ना चार मैंगो ले लिया है, देख ही सकती है कच्चा मैंगो है और जो है पूरा ये थोड़ा सा ना हार्ड टाइप लेना है, नरम हो गया है वैसा वाला बिल्कुल नहीं चलता है इस वाले अचार में और ज़्यादा दिन स्टोर करने का रहता है तो आप लोगों को धूप में डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिना धूप का भी आप लोग इसको बना सकते हैं। आप लोगों की मर्ज़ी धूप में डाल भी सकते हैं या फिर नहीं भी डाल सकते, बिना धूप में डाले ही अचार बन के तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले जो है मैं इसका जो है छिलका उतार लूँगी। तो आप लोग देख ही सकते हैं मैं किस तरह से छिलका उतार लेती हूँ। आप लोगों को जैसा मर्ज़ी आप लोग उस तरीके से इसका छिलका जो है पूरा निकाल के इसको क्लियर कर ले। तो ये देख सकते हैं पूरा जो है मैंने छिलका उतार लिया है और इसको पूरा साफ़ कर लिया है। छिलके के साथ जो है ये अचार बिल्कुल ना बनाएँ आप लोग, छिलके के छिलके को उतार के ही बनाएँ, इससे जो है ये बेस्ट रहता है। तो इस तरीके का जो ग्रेटर आप लोगों के पास अगर अवेलेबल है, जैसा भी जिस टाइप का भी है उस टाइप से ही आप लोग बना सकते हैं। तो जो है ना मैंगो का इस तरीके थोड़ा चिकटपन मेरे हाथ में पूरा भर गया तो मैं इसको पहले सबसे पहले जो है धो लेती हूँ और धोने के बाद जो है इसको पूरा ग्रेट कर लूँगी। तो देख सकते हैं मैंगो को जो है मैं बड़े साइज़ का ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। अगर आप लोग के पास नहीं है तो आप लोग छोटे भी बना सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना खूबसूरत जो है ये निकल गया है। तो मैं सेम प्रोसेस से बनाऊँगी। अगर आप लोग के पास ग्रेटर बिल्कुल नहीं है तो आप लोग जो है इसको इस तरीके से चाकू की मदद से बिल्कुल बारीक बारीक पीसेस आप लोग बना सकते हैं। तो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ किस टाइप का आप लोगों को बनाना है। आप लोग का छोटे छोटे टुकड़े में भी आप लोग बना सकते हैं इसको। ये छोटे साइज़ का जैसा भी आप लोगों का शेप देना है उस टाइप का आप लोग इसको बना सकते हैं। तो इससे ही जो है अचार बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो ये देख सकते हैं मैंने कट करके आप लोगों को जो है दिखा दिया। तो चलिए सभी ग्रेट कर लेते हैं और ये जो है हमारा सभी ग्रेट तैयार हो चुका है। तो अब जो है बाकी का प्रोसेस कर लेती हूँ। इसका मसाला तैयार करने के लिए गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे अभी रख दिया हूँ। सबसे पहले मैं बड़े दो चम्मच जीरा ले ली हूँ, फिर दो चम्मच मैं धनिया ले ली हूँ और बड़े दो चम्मच यहाँ पर मैंने पीला सरसों का इस्तेमाल किया है। आप लोगों के पास नहीं है तो आप लोग जो है ब्लैक सरसों को ही पूरा चार चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो है मैंने थोड़ा सा ब्लैक कलर का जो राई रहता है उसको ले लिया है और अभी जो है देख सकते हैं मैंने सूखा लाल मिर्च यहाँ पर सात से आठ ले लिया हूँ। आप लोग अपने तीखा के अनुसार लाल मिर्ची का बिल्कुल इस्तेमाल करिए। इसको जो है लो मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से जो है हमको भून के तैयार कर लेना है, क्योंकि ज़्यादा दिन स्टोर करने की वजह से ना इसको अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है। तो अभी जो है बिल्कुल भून चुका है और लास्ट में अभी जो है दो बड़े चम्मच इसमें मैं सौंफ डाल रही हूँ, इसको बंगाली में मौरी कहा जाता है।
तो ये जो है ज़्यादा भुनना नहीं है, इसमें से बहुत ही खूबसूरत जो है एक खुशबू आता है, इसकी वजह से इसको ज़्यादा भुनना नहीं है। तो ये मसाले का जो गर्माइश है ना, उसी में ही जो है ये भुन जाता है। तो अभी जो है मैं गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर लूँगी और ऑफ़ करके जो है इसको मैं एक बारीक पेस्ट हमको जो है तैयार कर लेना है। तो थोड़ा सा मसाला ठंडा होने के बाद इसको जो है मैं पेस्ट बनाऊँगी। तो अभी देख सकते हैं मसाला हमारा बिल्कुल पेस्ट होके तैयार हो चुका है। इसको जो मैंने थोड़ा सा दरदरा ही रखा है, बहुत ज़्यादा मैंने पाउडर नहीं किया है। तो अभी इसी कढ़ाई में जो है हमको बाकी का प्रोसेस अचार का कर लेना है। तो कढ़ाई हमारा जो है अभी ये गरम में फिर से चढ़ा दिया है और अभी जो है मैं इसके अंदर तेल डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं जो है ना सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे जो है अचार बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो तेल आप लोग सरसों का ही इसमें इस्तेमाल करिए। तो यहाँ पर मैंने जो है बिल्कुल आधा कप मैंने तेल का इस्तेमाल किया है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम और लो फ्लेम पे इसको रखा है। अभी जो है इसके अंदर मैं हींग ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप लोग को पसंद है तो आप लोग डालें, वरना टोटली इसको स्किप भी कर सकते हैं। और कलौंजी थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ, इससे जो है अचार में खुशबू अलग ही आता है तो कलौंजी को भी डाले नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब जो है मैं लहसुन डाल रही हूँ, मुझे अचार में लहसुन की फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आप लोग को पसंद नहीं तो आप लोग लहसुन को टोटली स्किप करें, सिर्फ़ मैंगो से ही इसको बना सकते हैं। तो लहसुन को डाल देना है। इस वक्त लहसुन को बहुत ज़्यादा आप लोगों को फ्राई करना नहीं है। तेल जितना गर्म है उसमें ही जितना फ्राई हो रहा है उतना ही। थोड़ा सा चला देते हैं, जस्ट दस सेकेंड तक ही इसको चलाना है, इससे ज़्यादा जो है चलाना नहीं है। तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाए उतना ही हमको जो है इसको चलाना है। अब जो है करीबन दस सेकंड हो चुका है और हमारा जो मैंगो हमने खींच के रखा था उसको जो है अभी पूरा हमको इसके अंदर ऐड कर देना है। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं मैंगो को पूरा ऐड कर रही हूँ। मैंगो को जो है पहले धो लेना है, छीलना, छिलका जो है निकालने से पहले ही आप लोग को धो के उसको पोंछ लेना है। पानी बिल्कुल भी रहना नहीं चाहिए, नहीं तो अचार ज़्यादा दिन तक बिल्कुल नहीं रहता है। उसके बाद ग्रेट करने के बाद भी आप लोग को पानी में बिल्कुल डालना नहीं है। और अभी जो इसके अंदर मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ, मैं एक बड़े चम्मच हल्दी पाउडर इस्तेमाल की हूँ। अभी इसी तेल में जो है इसको लगातार फ्राई करना है, मीडियम फ्लेम करके गैस को, और हल्दी पाउडर थोड़ा सा जब तक भून जाए तब तक हमको इसके अंदर नमक को ऐड कर देना है। मैं बड़े दो से तीन चम्मच यहाँ पर नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंगो जितना ज़्यादा खट्टा होगा उतना ही मैंगो नमक का इस्तेमाल आप लोग ज़्यादा करिए। अब जो मसाला हमने बना के रखा था उसको मैं पूरा इसके अंदर ऐड कर दे रही हूँ। मैंगो हमारा करीबन पाँच मिनट तक फ्राई हो चुका है। उसके बाद ही जो है मैं अभी इसको जो है मसाले इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। इसका ध्यान आप लोग ज़रूर रखें। अब देख सकते हैं ये पूरा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब जो है हमको इसको इसी तरह चलाते हुए पकाना है करीबन दो मिनट तक। तो दो मिनट हो जाने के बाद इसके अंदर हमको लाल मिर्ची पाउडर ऐड करना है। तीखा के अनुसार आप लोग लाल मिर्ची पाउडर इस्तेमाल करिए या फिर आप लोग कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे जो है कलर बहुत ही बेहतरीन आता है।
इन सब चीज़ों को डालकर बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हमारा अचार जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख ही सकते हैं ना कितना ज़्यादा इजी है और आप लोग इसको जो है दिखने में ये थोड़ा डिफरेंट लगेगा पर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही हमारे घर में पर्सनली सबको बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाला अचार। तो इसको ढक के इसी तरह से छोड़ दूँगी करीबन मैं दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे, बिल्कुल लो फ्लेम। और अभी जो है हमारा देख सकते हैं यहाँ पर अभी दो मिनट हो चुका है और हमारा अचार जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं इसी वक्त और मैं ऑफ़ करने के बाद इसको जो है थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद इसको मैं कांच के भरनी में भर के रख दूँगा। करीबन एक से दो साल तक आप लोग इसको स्टोर कर सकते हैं। और जो है बाकी का तेल भी आप लोग ऊपर से थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं, इससे बहुत जो है अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होता, बहुत दिन तक स्टोर रहता है। तो आप लोगों को ये वाला अचार की रेसिपी कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। आप लोग हाँ ज़रूर इस अचार को एक बार ज़रूर ट्राई करना और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना। और भी मेरे चैनल पे अचार की रेसिपी है, बहुत सी मैंगो की रेसिपी है अलग अलग चटनी की रेसिपी है। मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग जो है ईजीली आप लोग जो है चेक कर।